आपका आपी के यूटीब चैनल में इसको डीके में और आज हम जो शेयर के बारें बात करेंगे वह एस जेविन लिमिटेड एस जेविन गंदर आप लोग देखोगे अचानक आज हमें जोनों भी तीन परसेंट के करीब गिराउट देखने को मिल रही है और इस गिराउट को लेकर हमारी कल वाली वीडियो मैंने आपको बोल दिया था कि स्टोक में थोड़ी बहुत क्रेक्शन हमें देखने को मिल सकती है यहां पर जो गिरेकशन के पीछे क्या ध्य में अपको बता दिया थैंगे कि क्रेकशन के पीछें एक्शल में क्या है इस परसे बड़ा जो रीजन है वह किιαक्शन के देख्य है कंपनी के शेर में भी वह कितहाई हो कि अव्यailed जो शेर हो आपको गिरते हुए नजर आए तो यहां से जो यह गिरावट होई नहीं सिरफ प्रॉफिट की वजय से हुई है और कोई बड़ा रिजन नहीं है यहां पर आपको पैनिक नहीं होना है घबराना नहीं है एक तो आप लोग देखोंगे यहां पर आपको देखने को मिलती है पता देते हैं एक सेंड़ आपको दिखाएंगे इसका जो सेर होल्डिंग पैटन हो किस प्रकार से बटा हुआ है और उसी वेस पर हम देखें आगे के लिए यहां पर आप लोग देखोंगे चार पर यह क्रीब यहां से बचा कितना बचा दो 70 परचे के पास दो तो सारा आठ दस परचेंट के पास उन्हीं के बीच में ट्रेडिंग रही है तो घवराना नहीं है एक जो लॉंग टर्म के लिए गर आपने लोग तरम के लिए चलिए और कम्पनी को पीछे बड़ा ओडर भी मिला था 5,097 मेगा वोट का ठीए और वो भी मैंने आपको देखा 24 तरीकों कम्पनी को मिला था ना ओडर यहां पर आप लोग देख सकते हो भी 5,097 मेगा वोट अरुणाचल परदेश से जोना भी 5 हाइड़ो प्रोजेक्ट जोने भी अलॉटमेंट यानि अवंटित किये गए हैं और जोना भी आप लोग देखोगे जो एस यह विन है इसको मिलते नजर आए हैं तो यह बहुत बड आप लोग देख लेना डेफिनेटली क्वार्टर वन से पहले सत्तर प्लस पक्का निकलेगा यहां से आप लोग जहने सिरफ और पर पेसंस रखिये ठीक है अपना विश्वास बनाए रखिये एक श्यर के अंदर तेजी बनेगी और गिरावट सिरफ और प्रॉफिट बुक है तो चलो देख लेते हैं तो यहां पर आप लोग देखोगे अभी एक स्टॉंगली अप्रेंड में हमें देखने को मिल रहा है इसमें कोई दो रहा है नहीं है यहां से सपोर्ट कि हम बात करें तो सपोर्ट इसका क्या बना हुए 53 पैसे मैंने आपको कल की दिन भी बोला चलते स्टॉंग आपको कंसोलिडेट करते नजर आ रहा है इस मौके के ऊपर यह जो मौका है अपने हाथ से मत जाने देना यहां पर एक जबर्दस्त मौका होगा देखो वह उपर में जो इसका रेस्टेंस है इक सट रुपे चालिस पैसे अगर यह ब्रेक हो गया तो स्टॉक 99 परसेंट आप लोग देख लेना सत्र प्लस आपको निकलते वे नजर आएगा 99 परसेंट मैं बोल रहा हूं इनका जो लक्ष है वह आप लोग देखो कि 2050 तक कितना जबर्दस्त लक्ष लेकर चल रहे हैं टार्गेट इनका तो यह सारी चीज़े जोना भी लॉंग ट्रम में डिपेंड करती है तो लॉंग ट्रम के लिए आपको दो शेर तीन शेर मैंने बोला था एक तो आरवेनल ठी तीसरा था हमारा जो लो याड़ स्टील है और सुजलोन अनर्जी भी मैंने लॉंग ट्रम के लिए बोल रखा है तो यह तीन चार शेर जोनों भी बैस्ट है आयर अरवसी जैसे इन शेरों में जबर्दस ट्रैली बनेगी लॉंग ट्रम में फ्यूचर में यह जो शेर है इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब बना मत भूलना और गिरावट को लेकर बिल्कुल भी प्रेशान नहीं होना एंड थैंक्यू फॉर वोच्छिंग दे वीडियो